हेलो एवरीवन, तो कैसे हैं आप लोग? जाहिर है आप लोग ठीक होंगे। तो आज मैं आप लोग को लेके चलने वाला हूं accoland water park, जो पड़ता है guwahati में। तो आज की इस वीडियो में मैं सारी जानकारी देने वाला हूं कि यदि आप guwahati आते हैं तो accoland water park कैसे आ सकते हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
सो फिर से स्वागत है आप सबका मेरे इस चैनल पे। तो अभी guwahati में ही हूँ, ये मेरी guwahati सीरीज का तीसरा वीडियो होने वाला है और आज हम लोग जाने वाले हैं accoland park. तो अभी थोड़ी देर पहले हम लोग उमानंदा मंदिर गए थे, उसको वहाँ विजिट किया, पूरा एक्सप्लोर किया। पिछले वीडियो में मैंने पूरा उसका डिटेल्स दिया था। तो फिलहाल अभी accoland park जा रहे हैं। accoland park यहाँ से 2 से 2.5 घंटे लगेंगे और फेयर चार्ज मंदिर से बुक करते हैं तो आपको 1000 रुपये पड़ेंगे, जिसमें 10 लोग इजीली आप लोग आराम से जा सकते हैं वहाँ पर। तो हम लोग अभी छोटा गाड़ी किए हैं, छोटा वैन किए हैं, जिसमें हम लोग 10 लोग आसानी से बैठ चुके हैं। इसके और राजीव भी हमारे,
यहाँ
इन लोगों की वजह से हमारा ट्रिप बहुत शानदार जा रहा है और आगे भी जाने वाला है शानदार।
बहुत ही अच्छा है, अब बहुत बहुत ही आनंद लग रहा है।
हाँ
लग रहा है जैसे स्वर्ग में हम लोग सैर कर रहे हैं।
अच्छा, हाँ
बहुत ही मजा आ रहा है। अब आगे वाटर पार्क जैसा होगा आपको मैसेज दिया जाएगा। धन्यवाद।
accoland water park में हर रोज़ की अलग अलग रेट है। यदि आप वीकडेज में आते हैं तो आपको 710 रुपये देने पड़ेंगे और यदि आप सैटरडे और संडे को आते हैं तो आपको 770 रुपये देने पड़ेंगे। और आपको यहाँ छोटे बच्चों की भी टिकट लगेगी, जिसकी हाइट 4 फुट से ज़्यादा है। इस पैकेज में अंदर की सारी राइड फ्री है और साथ में वाटर पार्क भी, तो आप यहाँ पे नॉन स्टॉप एंजॉय कर सकते हैं। वाटर पार्क की टाइमिंग है सुबह 10 बजे से शाम 5 बजे तक।
तो हम लोग अभी वाटर पार्क जाने वाले हैं। Are you excited? Yes. तो हम लोग जाने वाले हैं और क्यूट बॉय भी मेरे साथ जाने वाला है वाटर पार्क। तो यहाँ पे इस तरह का बैंड दिया जाता है, आप बैंड लगाएंगे तो अंदर जा सकते हैं। तो इस तरह का अंदर में लॉकर भी दिया हुआ है। लॉकर की कॉस्ट आपको 100 रुपीज़ लगेगी और इस तरह यहाँ पे आप चेंज वगैरह भी कर सकते हैं यहाँ पे। तो हम लोग सारे लोग ड्रेस व्रेस चेंज कर चुके हैं। रेडी? क्या? ये हमारे अशोक भैया देखिए बाबा बने हुए यहाँ पे।
पीले पीले
पीले पीले पीले पीले।
water park में एंजॉय करने के बाद आप यहाँ पर बहुत सारी राइड भी कर सकते हैं, जिसकी आपको कोई कॉस्ट नहीं लगेगी, वो टिकट में ही इंक्लूड रहता है। और यहाँ राइड करने में आपको बहुत मज़ा आएगा। टोटल यहाँ पे 10 से 12 राइड है और उसके अलावा यहाँ हॉन्टेड हाउस, 4D movie, हंसी घर, उसके अलावा भी बहुत सारी एक्टिविटीज़ है जिसको आप वाटर पार्क में एंजॉय करने के बाद कर सकते हैं। तो ये मेरा accoland water park का छोटा सा ब्लॉग था। आप लोग को मेरा ये ब्लॉग कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं और इसी के साथ इस ब्लॉग को मैं यहाँ समाप्त करता हूँ। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में। धन्यवाद।